गुड मॉर्निंग दोस्तों, Study Raj 25 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि जितनी भी एग्जाम्स होती है उसमें इस टॉपिक से लगभग लगभग क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। मतलब ये जो टॉपिक है ये अपने जो से कि कोई सी भी एग्जाम हो, एग्जाम चाहे कोई सी भी दे रहे हो, ठीक है, उसमें आपको इसके प्रश्न मिलेंगे ही मिलेंगे और अपने को ये टॉपिक नंबर कवर करवा सकता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे इस टॉपिक को हम देखेंगे। और ये जो टॉपिक है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का खनिज संबंधी टॉपिक है, मतलब मध्य प्रदेश में खनिज संसाधन हम पढ़ेंगे आज, ठीक है। तो खनिज संसाधन के ऊपर एकदम बेसिक वीडियो है, शुरुआती वीडियो है, जिसमें आपको मेन मेन फैक्ट जो अच्छी तरीके से आपको याद हो जाए इस तरीके से आपको बताऊंगा। और कई बार से ये फैक्ट पूछे गए हैं प्रश्नों में, वही फैक्ट आपके सामने आएंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं कौन से फैक्ट हैं। और आज हम जैसे कि यहाँ पर स्टार्ट कर रहे हैं मध्य प्रदेश में खनिज संसाधन, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में खनिज संसाधन दोस्तों यहाँ पे ये अच्छी तरीके से यदि आपको से याद हो जाएगा, ठीक है। अभी इस ये वीडियो से देखने के बाद ही आपको ऐसा लगेगा शायद मेरे को पूरा आता है, ठीक है। आपको इस तरीके से पूरा याद हो जाएगा। बस शर्त ये है को ध्यान से आप देखते रहें और सुनते रहें, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में खनिज संसाधन, जिसमें खनिज को पढ़ना है हमें, तो सबसे पहले ये पता होना बहुत जरूरी है कि खनिज क्या है, ठीक है। खनिज क्या है, तो ये ठीक उसी प्रकार से कि मान लो आपसे आपको कहीं पे जाना है, कहीं कोई जर्नी करना है, तो उसमें जहां पर जाना है उस स्थान का नाम पता होना जरूरी है, उसके बारे में पता होना जरूरी है, ठीक है। तो इसी टाइप से ये टॉपिक को पढ़ने के लिए खनिज के बारे में पता होना बहुत जरूरी है। और देखते हैं खनिज क्या है। तो खनिज ऐसे भौतिक पदार्थ हैं, फिर से देखिए, खनिज ऐसे भौतिक पदार्थ हैं जो जमीन के अंदर से खोद के निकाले जाते हैं या फिर जमीन के अंदर से प्राप्त होते हैं, ठीक है। ये नॉर्मल डेफिनेशन है। और यदि हम मान लो से कि एग्जाम में लिखना है, पीएससी में लिखना है, ठीक है, तो पीसीएस में लिखने के लिए हम थोड़ा सिस्टमेटिक और लिखना पड़ेगा। और उसके लिए है यहाँ पे देखिए, प्रकृति में पाई जाने वाले ऐसे पदार्थ, ठीक है, प्रकृति में पाई जाने वाले ऐसे पदार्थ जिनका निश्चित रासायनिक और भौतिक गुणधर्म पाए जाते हैं, ठीक है, जिनका निश्चित रासायनिक और भौतिक गुणधर्म यहाँ पे होते हैं, ये लिख लेना, ठीक है, होते हैं।
होते हैं, ठीक है। या फिर यहाँ पे यदि जिनमें कर लें तो जिनमें निश्चित रासायनिक और भौतिक गुणधर्म होते हैं, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद अब ये है, उसके बाद तथा जिन्हें खोद कर निकाला जाता है, जिन्हें खनन के द्वारा प्राप्त किया जाता है, तो इनको हम क्या बोलेंगे? खनिज पदार्थ, ठीक है, खनिज। तो इस तरीके से यहाँ पे ये जानकारी हुई अपनी खनिज के बारे में। फिर उसके बाद में जो सबसे मेन फैक्ट है, सबसे मेन पॉइंट है, वो ये है कि जो khanij Sansadhan होते हैं इन पर अधिकार किसका होता है, ठीक है, इस पर अधिकार किसका होता है। ये जैसे कि मान लो एक गांव है, उस गांव में किसका अधिकार है, तो उस गांव में जो गांव का मुखिया होता है उस गांव के मुखिया का पूरे गांव पर अधिकार होता है, ठीक है। तो इसी टाइप से यहाँ पे जो खनन है होता है, खनिज को निकाला जाता है, ये खनिज है, तो उन खनिजों पर किसका अधिकार होता है, केंद्र सरकार का या फिर राज्य सरकार का, ठीक है। केंद्र सरकार का अधिकार होगा या राज्य सरकार का, इन दोनों में से डिसाइड करना है किसका होता है। तो आपको मैं बताऊं तो जो अधिकार है खनिजों पर, उस पर राज्यों का अधिकार होगा। किसका? राज्यों का अधिकार, राज्यों का अधिकार, ठीक है। तो अधिकार किसका होगा? राज्यों का होगा। लेकिन बाद में क्या हुआ, लेकिन यहाँ पे ये शब्द बहुत खतरनाक है, लेकिन हुआ क्या बाद में, सन 1957 में, ठीक है, ध्यान से सुनना है, सन 1957 में मतलब 1957 में, ठीक है, 1957 में एक अधिनियम लाया गया, एक अधिनियम बनाया गया जिसको हम बोलते हैं खनिज खान और खनिज अधिनियम 1957, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, खान और खनिज अधिनियम 1957। मतलब ये खान और खनिज अधिनियम कब बना था? 1957 में बना। इसके बाद में नए नियम बने, नए कानून बने, जिसके द्वारा उन कानूनों के तहत केंद्र सरकार को अधिकार मिला खनिजों पर नियंत्रण रखने का, उनको नियमित करने का, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक्ट बनने के बाद में, ठीक है, ये एक एक्ट है, अधिनियम है, इसके बाद में खनिज पर जो नियंत्रण होता है किसका होता है? केंद्र का नियंत्रण होता है, केंद्र सरकार।
का नियंत्रण, ठीक है, नियंत्रण होता है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है, प्रश्न दोनों तरफ से आ सकता है कि खनिजों पर किसका अधिकार होता है, तो राज्यों का अधिकार होता है। यदि प्रश्न ऐसा आ गया कि खनिजों को नियमित करने का अधिकार किसके पास है या फिर खनिजों को नियंत्रित व नियमित कौन करता है, तो वो करता है कौन, केंद्र सरकार करता है। फिर क्वेश्चन यदि आ गया कि केंद्र सरकार खनिजों को का नियंत्रण करता है या फिर खनिजों को नियमित करता है, किस अधिकार के तहत या फिर यह प्रावधान कहां पर दिया गया है, तो यह प्रावधान किसके द्वारा दिया गया है, एक्ट खान और खनिज अधिनियम 1957, 1957, तो इसमें ये दिया गया है। तो दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अच्छी तरीके से इनको याद रखना है, ठीक है। IMP है ये, और ये सभी फैक्ट है, ये एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पे आपको मैंने बताया। उसके बाद में जो आने वाला फैक्ट है, आप आगे जो बता रहा हूँ ये भी काफी इंपॉर्टेंट है और ये भी प्रश्नों में आ चुके हैं, किसी भी मतलब कि एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, और देखो यहाँ पे क्या लिखा है, खनिज नीति, ठीक है, खनिज नीति। तो खनिज नीति मध्य प्रदेश खनिज नीति कब बनी थी, ठीक है, मध्य प्रदेश की पहली खनिज नीति कब बनी थी, आपको ये देखना है, ठीक। तो इसको देखें तो मध्य प्रदेश की जो प्रथम खनिज नीति है, ठीक है, प्रथम खनिज नीति, खनिज नीति ये कब बनी थी, 1995 में, ठीक है। मध्य प्रदेश की प्रथम खनिज नीति कब बनी थी, 1995 में, ठीक है। उसके बाद में जो दूसरी खनिज नीति बनी, ठीक है, दूसरी खनिज नीति ये बनी कब, 2010 में, 2010 में। तो इस तरीके से मध्य प्रदेश में ये किसकी बात हो रही है, मध्य प्रदेश की बात हो रही है, ठीक है, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में प्रथम खनिज नीति 1995, उसके बाद दूसरी जो खनिज नीति बनी वो 2010 में बनी, ठीक। तो इस तरीके से ये नई खनिज नीति है। अब इसके बाद में फिर से कि हम बात करते हैं खनिज निगम, ठीक है, जो खनिज निगम होता है, जैसे कि नगर निगम होता है, इस टाइप से खनिज निगम होता है। तो खनिज निगम की बात करेंगे, खनिज निगम, निगम, ठीक है, ये है। अब इसको देखेंगे कि ये कब बना, ठीक है, यहाँ पे खनिज निगम कब बना। लेकिन उससे पहले इसको सिर्फ थोड़ा सा और बता दूं आपको। खनिज नीति, ये नीति जो इसे की बनती है, इसमें कई सारी इसके नियम और कानून को बनाया जाता है जिनके द्वारा खनिजों का उत्खनन किया जाता है, उनका जैसे कि एक प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरण किया जाता है, या फिर विपणन, एक प्रकार से सेलिंग बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से उत्पादन, स्थानांतरण मतलब ट्रांसफॉर्म, ठीक है, और उसका उपभोग, तो इस तरीके से सारी नीतियां इसके खनिज नीति के तहत इसके अंतर्गत बनाई जाती हैं। उसके बाद अब खनिज निगम, तो खनिज निगम कब बना था ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो खनिज निगम बना था जनवरी, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ जनवरी 1962, ठीक है। कब बना था ये? जनवरी 1962 में बना था। तो इसको ये ध्यान रखना है डेट जनवरी 1962। तो इस तरीके से यहाँ पर ये हो जाएगा। तो ये क्लियर है, खनिज नीति दोनों याद रखना है, 1995 और 2010, ठीक है। खनिज निगम ये 1962 में, और जनवरी याद रखना है क्योंकि यहाँ पे सही तरीके से लिखा नहीं तो ये जनवरी। तो इस तरीके से यहाँ पे ये हो जाएगा खनिज निगम, ठीक। उसके बाद में फिर बढ़ते हैं आगे, और अगला जो नेक्स्ट पॉइंट इसका वो ये है कि जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में जो खनिज सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं, वो क्षेत्र में पाए जाते हैं, वो आपको सही बताऊं तो यहाँ पे मध्य प्रदेश को एक पूर्वी भाग लिया, एक पश्चिमी भाग लिया, ठीक है, पूर्वी भाग और एक पश्चिमी भाग। अब इसमें जो पूर्वी भाग है, इसमें अधिकतर जो खनिज पाए जाते हैं वह कहाँ पर? पूर्वी भाग में पाए जाते हैं, ठीक है। जब से कि ये मध्य प्रदेश का विभाजन नहीं हुआ था उस टाइम मध्य प्रदेश पूरे देश में खनिज उत्पादन की दृष्टि से सबसे प्रथम स्थान पर था, मतलब फर्स्ट स्थान पर था। कब? जब छत्तीसगढ़ अलग नहीं हुआ था, मध्य प्रदेश में शामिल था उस टाइम, ठीक, ये है। और वर्तमान में मध्य प्रदेश भंडारण की दृष्टि से तीसरे नंबर पे है, ठीक है। वर्तमान में मध्य प्रदेश भंडारण की दृष्टि से तीसरे नंबर पे है। तो इस तरीके से यहाँ पे मध्य प्रदेश में बहुत सारे प्रकार के, जैसे कि टोटल 20 to 27 type के जो खनिज वगैरह उत्पादित होते हैं। इसमें से कि आप ध्यान रखना है कि जो खनिजों टोटल कितने प्रकार के खनिज मध्य प्रदेश में उत्पादित होते हैं, ये प्रश्न यदि आए तो आपको से कि अलग अलग बुकों में कई में से अलग अलग दिया हुआ है, किसी में 20 दिया हुआ है तो किसी में 27 दिया हुआ है, ठीक है। तो आप लोगों से इसे कि ये एक होमवर्क है, समझ लो कि आपको से कि ये खोज करना है, मतलब खोजना है नेट पे कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार के खनिज पाए जाते हैं। ठीक है, ये मैं भी इसे कंफर्म करूंगा, उसके बाद फिर आपको बताऊंगा, लेकिन आपको भी देखना है। यदि आपके पास एकदम फिक्स डाटा है तो आप जरूर कमेंट करें। अब बढ़ते हैं हम आगे, और मध्य प्रदेश में से जो खनिज है इसकी जो बेसिक बेसिक जानकारी यहाँ पे कंप्लीट होगी। उसके बाद लास्ट में आपको बता देता हूँ मध्य प्रदेश में जो खनिज संसाधन में खनिज का अध्ययन करेंगे, ये दो प्रकार का अध्ययन करेंगे हम। ठीक है, खनिज दो प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पे देख लो दो प्रकार कौन कौन से हैं। ठीक है, khanij ke Prakar, तो khanij ke Prakar, khanij ke Prakar. अब देखो ये कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है। ठीक है, तो दो प्रकार कौन कौन से हैं ये देख लो। तो सबसे पहला है धात्विक, ठीक है, धात्विक खनिज, ठीक है, और दूसरा है अधात्विक, अधात्विक। तो इस तरीके से मध्य प्रदेश में खनिजों का जो अध्ययन करते हैं हम, उसमें दो प्रकार के खनिजों का अध्ययन करते हैं, धात्विक और अधात्विक। ठीक है, प्रकार कितने हैं, दो प्रकार हैं। ठीक, अब धात्विक खनिज के अंदर कौन से खनिज आएंगे? ऐसे खनिज जिनमें मुख्यतः धातु पाई जाती है या जिनसे धातु का निष्कासन किया जाता है, जिनसे धातु का उत्पादन होता है। ठीक है, तो इस तरीके से जिन खनिजों से धातु को बनाया जाता है वो है धात्विक खनिज, और जिनमें से कि धातु के जो मात्रा है बहुत कम होती है या फिर ना के बराबर होती है या फिर नहीं होती है, उनको क्या बोलते हैं, अधात्विक खनिज। तो यहाँ पर इन दोनों का अध्ययन एकदम विस्तृत तरीके से करना पड़ेगा, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अब ये जो दोनों हैं यही इन दोनों से स्तंभों पे पूरा khanij Sansadhan टिका हुआ है और इनसे बहुत ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, अगली क्लास में पढ़ेंगे धात्विक और अधात्विक खनिज। ठीक, अभी बस यहाँ तक, और ये यहाँ बस यहाँ तक आपको इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन यदि इस वीडियो से आपको थोड़ा बहुत भी मान लो 2% भी मान लो फायदा हुआ है तो लाइक जरूर करें, और आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।